नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल्ज 2Fact Teaching में आपका श्वागत है, आज कहा हमारे विशा है, विशा है, हमारे चैनल्ड चैनल्ड का सिर्क करेंगे, कि लिए आप हमारे चैनल्ड के सिर्क करें, रोगी को बहुत ज्यादा गुस्सा आने पर, ततहा गुस्य के करण उत्पन लक्षनों में इस्तेमाल किया जाता है, इसके अलावा इस और्जी को बहुत ज्यादा पसीना आने पर, बुखार आने पर, बुखार में प्यास नहीं लगने पर, एक गार्म गर्म और दुसरा गार ठंडा लाना, चेहरा पीला पर जाना जैसे लक्षनों में बहुत उप्योगी माना जाता है बिविन रोगों के लक्षनों का धार पर कैमामीला मेट्रिक के रिया और जीक उप्योग जैसे सांस समझे लक्षन रोगी को सूखी खासी होती है, जो रात को सोचे समय अचानक कूट जाती है, लेकिन खासी होने पर भी रोगी जाकता नहीं है लोगी के घले में अचानक ऐसा मौसुस होना कि जैसे कोई चीज उटक रही हो, इस तरह से होकर खासी उठना लोगी को होने वाली पुरानी खासी जो सर्दी के मौसम में बढ़ जाती है, लोगी का पूरा स्वरीर ठंडा राना लेकिन उसके चेर्य और सांस में एक तरह की गर्मी सी रहती है, लोगी को एक ही साथ गर्मी और सर्दी दोना महसूस होता है लोगी की तोचा नम रहती है, लेकिन उसमें ऐसी गर्मी परदा हो जाती है, जैसे की तोचा जल रही हो आधी लक्षनों में लोगी को कैममीला मैट्रिकेली आउदे देने से लाम मिलता है इस्तिरी जोग समझ लक्षन लोगी इस्तिरी को मासिक सरव के समये सरव का लुकुरूख कराना तथा सरव में खुनकाले रंगा और गाड़ाश आना प्रशाव का धर्द उबुपर की और दवाब पढ़ने के साथ यह पीट से शुरू होकर जान के नदर की और नीचे की तरफ उतरता है रोगी इस्तरी का गरभाशय का मुख सक्त होने के कारण होने वाला दर्द जो इस तरी शान भी नहीं कर पाती। इस तरह के लक्षनों में रोगी इस्तरी को कैममीला मैट्रिकेरिया वजे दी जाए उसे बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। कारण से समझत लक्षन रोगी के कानों में इतनी तेजी से दर्द होना कि रोगी दर्द के बार चिलाने लगता है। रोगी को कानों में थोड़ी-Thोड़ी देर के बाद दबाष हा महसस होता है। इस तरह के लक्षनों में रोगी को कैममीला बेट्रिकेरिया होती देने से आराम आता है। पेट से समधित लक्षन, पेट में गैस भर जाने के कारण रोगी का पेट फूल जाता है और बहुत तेज दर्द होता है, थोड़ी थोड़ी देर के बाद गुदा द्वार से गैस निकलती रहती है, येकिन फिर भी रोगी को पेट दर्द अराम नहीं मिलता, गैस निकलने के रोगी को पतला सा, पानी की तरह हड़ी रंग का वद्गुदार दर्द आना, जैसे लक्षनों में रोगी को कैमोमीला मेट्रिक के लिए और देना, वह तित रोगी सावित होता है, मुझ से समधित लक्षन, रोगी जैसे ही कोई बहुत गर्म गर्म चीज खाता है, तो उसक प्षूस होते हैं, बच्छों के दात लेते समय, बच्चों को दस्त हो जाना, हर लंग के बहुत ज़्यादा बर्मु के साथ है, इन लक्षनों के अधर पर रोगी को कैमोमीला मेट्रिक ये लिया उस्दी बहुत रोगी सावित होती है, बेचैनी से समधित लक्षन, रोगी एक अजीव से बेचैनी सी रहना। रोगी को वात का दर्द होने के कारण रात के समय विश्टर पर लेटा नहीं जाता है। रोगी को इस तरह का दर्द होना जैसे कि किसी ने छेद कर दिया हो और उसे कारण रोगी तमीरी पर लोटने लगता है। बच्चे को जब बार गुमाने के लिए ले जाये जाता है तो वह हर चीज को देखकर मांगने लगता है। चीज नहीं दिलाने से वह रोने लगता है। लेकिन बच्चे को अगर बच्चे दिला भी दिया जाये तो वह उसे थोड़ी दिन थोड़ी पही फिख देता है। ऐसे लक्षनों में लोगी को कैमर मिला मैट्रिके लिया और देकर चबन कराना लाबकाड़ी रहता है। मन से समझत लक्षन, रोगी कर सुभाव बहुत जादा चिलशीरा हो जाना। छोटी-छोटी बातों पर रोगी गुश्या करने लगता है। रोगी दूसरे लोगों से सही तरह से बात नहीं करता है। उपयोगी थावित होता है। मात्रा रोगी के लक्षनों को अच्छी तरह से जानकर अगर उसे कैमा मिला मैं ट्रिक केरी आउस्दे की दूस हो सकते दी जाए तो रोगी कुछी दिनों में बिलकुल स्वास्थ हो जाता है अपने आगले वीडियो में इसमात्र पुट विशय पर बत्र जानकर यों के साथ आगे साने प्रसुत होंगे धन्यवाद